नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं Mukesh Jani. मेरी चैनल पे आप सभी भाई बहनों का हार्दिक स्वागत करता हूं। सभी के लिए शुभकामना, शुभेच्छा। भगवान भोलेनाथ सभी की मनोकामना पूरी करें। दोस्तों, समस्याएं और परेशानी मेरे जीवन में, आपके जीवन में, सभी के जीवन में थोड़ी बहुत परेशानियां और समस्याएं हमेशा बनी ही रहती है। एक परेशानी को दूर कर सकते हैं तो कोई छोटी बड़ी कोई दूसरी परेशानी या समस्या आ जाती है। ये साइकिल चलती ही रहती है। मगर समस्याएं ज़्यादा इकट्ठी हो जाए, परेशानियां बढ़ जाए, परेशानियों का पहाड़ बन जाए, रातों की नींद हराम हो जाती है, जीना मुश्किल हो जाता है इंसान का। आज जो उपाय आपके साथ शेयर कर रहा हूं दोस्तों, ये उपाय से जीवन में आ रही परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। पहाड़ जितनी बड़ी परेशानी है तो भी आसानी से आप वो परेशानी को पार कर सकेंगे। चाहे कोई भी परेशानी हो दोस्तों, दाम्पत्य जीवन से जुड़ी कोई समस्या है, आपके शत्रु बढ़ गए हैं, शत्रु भय है आपको, रुपयों से जुड़ी परेशानी है, समस्या है, परिवार चलाने के लिए आप कड़ी मेहनत करते हैं, लगातार मेहनत करते हैं, फिर भी परिवार चलाने के लिए आपको कर्ज करना पड़ता है। संतान से जुड़ी कोई समस्या है, व्यवसाय में, आपके व्यापार में कोई परेशानी आ रही है, जीवन में आने वाली सभी परेशानियों को कम करने वाला, दोस्तों ज़्यादा नहीं बोलूँगा मैं कि एक रात में आप करोड़पति बन जाएंगे, नोटों की बारिश हो जाएगी, नोटों से भरी बैग मिल जाएगी आपको, ऐसा मैं कभी नहीं बोलता हूँ। मगर जो परेशानी आपके जीवन में बढ़ती जा रही है वो परेशानियां कम अवश्य हो जाएगी और धीरे धीरे आपका जीवन परेशानी मुक्त हो जाएगा। धैर्य रखना पड़ता है, थोड़ी शांति रखनी पड़ती है। 24 घंटे में कोई भी चमत्कार की अपेक्षा ना रखे।
जो भाई बहन चैनल पे पहली बार आए हैं, वीडियो को पूरा देख ले पहले आप। वीडियो अच्छा लगे, ऐसी जानकारी आपको अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगता है लाइक करें, अच्छा नहीं लगता है डिसलाइक करें। मुझे भी मालूम पड़े कि कौन सी गलती मैंने कर दी है ये जानकारी शेयर करने में। डिसलाइक करें, लाइक करें, मुझे मालूम पड़े कि नहीं अच्छी जानकारी मैंने शेयर की है। डिसलाइक करते हैं तो मुझे मालूम पड़ेगा कि नहीं कुछ कहीं मैंने गलती कर दी है इसमें। कमेंट बॉक्स में हर दिन की तरह नम्र निवेदन, बिना भूले आप जय श्री राम उसे लिखेंगे। भगवान श्री राम का नाम लिखे बिना आप परिवार छोड़ के नहीं जाएंगे। दोस्तों, इस सृष्टि के ऊपर जितनी भी चीज़ें कुदरत ने बनाई है वो सभी चीज़ों का अलग अलग ग्रह से सीधा संबंध है। अलग अलग देवी देवताओं को वो चीज़ें पसंद है, प्रिय है। कुछ चीज़ों का कुछ खास दिन पे, कुछ खास जगह पे दान करने से या तो कुछ खास जीव को खिलाने से उनसे जुड़े जो ग्रह है वो ग्रह अगर हमारी जन्मपत्री में ठीक नहीं है और वो ग्रह की वजह से जीवन में समस्याएं आ रही है, परेशानियां आ रही है, तो परेशानी समस्याएं कम हो जाती है, ग्रह शांत हो जाते हैं वो और शुभ फल प्रदान करना चालू कर देता है। दोस्तों, सालों का अभ्यास है मेरा, मैं आपके पास एक रुपये का भी खर्च नहीं करवाता हूँ, सिर्फ इतना कहता हूँ कि आप मेरे साथ पाँच सात मिनट बने रहे। ये प्रयोग आप हफ्ते में दो दिन करेंगे, सप्ताह में दो दिन करेंगे, गुरुवार और मंगलवार। शादी में बाधाएं आ रही है, शत्रु से परेशान है, दाम्पत्य जीवन की कोई समस्या है, परिवार चलाने के लिए आपको कर्ज करना पड़ता है, व्यवसाय में बाधाएं आ रही है, आपकी नौकरी में कोई समस्याएं आ रही है, सर्विस में, जॉब में, या तो आपको जॉब नहीं मिल रही है, ये उपाय आप करते जाइए। कहाँ तक करेंगे? जब तक आपकी समस्या दूर न हो जाए तब तक। भरोसा रखे, विश्वास रखे, आस्था रखे, श्रद्धा रखे, उपाय करते जाइए।
एक आलू ले। दोस्तों, सप्ताह में दो दिन आपको उपाय करना है, गुरुवार के दिन और मंगलवार के दिन, दो दिन गुरु और मंगल से जुड़े उपाय है ये। सुबह में स्नान करने के बाद एक आलू ले, आलू को पहले पानी से शुद्ध जल से धो ले आप। आलू के टुकड़े करें, आठ टुकड़े करें आलू के। थोड़ा बड़ा आलू ले, आठ टुकड़े आलू के करें। एक डिश में या तो छोटी कटोरी में आलू के ऊपर थोड़ा हल्दी पाउडर छिड़क दे। हल्दी पाउडर छिड़कने के बाद आप हाथों से मसलेंगे, सभी आलू पीले हो जाएंगे। आपके घर गाय आती है रोटी खाने, पहले आप रोटी खिला दे गाय को, बाद में आलू को ऐसे हाथ में रखे, आठ टुकड़े को ऐसे हाथ में रखे, गाय को खिलाए। गाय आलू खाएगी, गाय की जीभ आपकी हथेली को स्पर्श करेंगी। समझ लो दोस्तों, आपके हाथ की लकीरें बदल जाएगी। अगर गाय नहीं आती है, आप कहीं फ्लैट में रहते हैं, कहीं ऊपर रहते हैं, गाय नहीं आती है आपके यहाँ, तो कोई भी गौवंश को ये खिला दे, साथ में ले जाए पैक करके कोई भी कागज़ में, जहाँ भी आपको गौवंश मिल जाए, कोई बछड़ा है, सांड है, बस दूर से नीचे रख दे, खा जाएगा। ये प्रयोग, ये उपाय लगातार करते रहे। जो लोग कहते हैं कि जीवन में चमत्कार नहीं होते हैं, ये प्रयोग करके देखें। मैं चैलेंज देता हूँ, चमत्कार आज भी होते हैं। बस दोस्तों, सर्वदा सर्वत्र महादेवाय नमः। धन्यवाद। वंदे मातरम।